Hello friends, welcome back. Well, आज के वीडियो में हम अपने Bluehost का जो मेरे पास पैनल था उसमें मैं एक डोमेन को ऐड करूँगा। ओके, तो मैं इसमें एक चीज़ देखिए, ऐड करने का मतलब ये नहीं है कि मैं इसे यहाँ से बाय कर रहा हूँ। मैंने एक डोमेन ऑलरेडी मेरे पास है, जैसे मैं आपको दिखा सकता हूँ, जो मेरी गूगल डोमेन से मैंने बाय की हुई है, Excel in Excel dot com, this one Excel in Excel dot com. Okay, तो इसको मुझे असाइन करना है अपने Bluehost के साथ, सो that कि मैं यहाँ पर अपनी एक्सेल इन एक्सेल वेबसाइट को लॉन्च कर सकूँ जो इसके सर्वर पे होगा। मीन्स कि ज़रूरी नहीं है कि डोमेन मैंने यहीं से ही बाय करनी है, ठीक है। तो अब उस डोमेन को हम यहाँ पे कैसे ऐड करेंगे वो हम देखते हैं। उसके लिए मुझे यहाँ पे डोमेन सेक्शन पे जाना पड़ेगा। ओके, तो जब मैं डोमेन सेक्शन पे आता हूँ, मेरे पास जितनी भी अवेलेबल डोमेन्स हैं मेरे इस पैनल में वो यहाँ पे शो कर रहा है। जैसे यहाँ पे deal software dot info, then Pardeep Patel dot com जो एक Addon Domain है। सिमिलरली जैसे मैं अभी एक ऐड करने लगा हूँ, then plan for Germany dot com, ये भी एक Addon Domain है, ठीक है। तो ये दोनों मेरी गूगल पे ही होस्टेड है। सिमिलर फैशन में मैं एक नई डोमेन को इसमें ऐड कर रहा हूँ, सो that कि इस, उस डोमेन के ऊपर जो वेबसाइट होगी उसको मैं यहाँ पर पब्लिश कर सकूँ। ओके, तो मैं एक बार पहले बाकी ऑप्शन भी दिखा देता हूँ। ओके, माई डोमेन्स में सभी डोमेन्स आएंगी। Then purchase domain में ना यहाँ से आप कोई डोमेन बाय करना चाहते हैं तो मीन्स कि अब जो डोमेन आप न्यू बाय करेंगे, मतलब कहीं होस्टेड वाली बात नहीं आएगी। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे डील सॉफ्टवेयर डॉट इन्फो है, तो यहाँ पे कोई और डोमेन भी बाय करके रखना चाहते हैं तो यहाँ से आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें वो ये चीज़ चेक नहीं करनी, हमें यहाँ पर असाइन पे जाना पड़ेगा। मीन्स कि हम एक डोमेन को असाइन कर रहे हैं यहाँ के लिए, ठीक है। तो ट्रांसफ़र डोमेन मीन्स कि डोमेन कहीं पर है आपकी, उसको आप यहाँ पे परमानेंटली ट्रांसफ़र कर रहे हैं। सब डोमेन्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो जोन एडिटर, उसकी एडिटिंग जो भी हमारे पास डोमेन होगा उसको एड डी एन एस में या बाकी इन्फॉर्मेशन को एडिट करने के लिए वो चीज़ें आएंगी। तो मुझे यहाँ के लिए this one assign redirect होगा कि अगर आप अपनी डोमेन को कहीं पे और रीडायरेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ से, तो वो उस पर साइन होगा। तो मैं यहाँ पे एक असाइन डोमेन पे जा रहा हूँ, मीन्स न्यू डोमेन यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। ओके, तो अब हमारे पास ये ऑप्शन आती हैं। फर्स्ट हमें अपनी डोमेन डालनी पड़ेगी कि हमें कौन सी डोमेन चाहिए जो यहाँ पे हमने पॉइंट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ Excel in Excel dot com. Okay, तो ये डोमेन को वेरीफाई कर रहा है कि ये डोमेन बेसिकली Bluehost चाहता है कि आप उसी डोमेन को असाइन करें जिस डोमेन के आप ऑनर हैं, ठीक है। तो उसके लिए वो कुछ कंफर्मेशन भी मांगेगा वेरीफाई करने के लिए। ओके, फर्स्ट मैंने यहाँ पे Excel in Excel dot com लिया, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड स्टेप आता है वेरीफाई योर डोमेन।
वेरीफाई करने के हमारे पास वो कई सारे मेथड बताता है। फर्स्ट ये है कि हम अपने डोमेन को, मीन्स जो मेरी ये डोमेन है एक्सेल इन एक्सेल डॉट कॉम, इसका जो मेरे पास नेम सर्वर है उसको मैं चेंज करके अपना जो Bluehost का नेम सर्वर है वो मैं यहाँ पे रख सकता हूँ। ये आपके लिए बेस्ट तब है अगर आप अपने सभी जो भी आपके पास है आप Bluehost पे ही होस्ट कर रहे हैं, मीन्स आपने डोमेन जैसे बाय किया हुआ है, बाकी सब कुछ आपका Bluehost पे ही है, देन आप इसको कर सकते हैं। मगर मैं इस ऑप्शन को पिक नहीं करूँगा क्योंकि मेरी जितनी भी वेबसाइट्स हैं वो मैंने क्लाउडफ्लेयर पे ही रखी हुई हैं सबको, इसलिए मेरा सब पॉइंट क्लाउडफ्लेयर को जा रहा है। ये मैं फिर भी सारे steps बता रहा हूँ आपको। ओके, तो फर्स्ट स्टेप है, उसके लिए आपको अपने डीएनएस में जाना है। ठीक है, यहाँ पे ये देखिए जो नेम सर्वर है सिमिलर आपका सभी जगह पे चलेगा, चाहे आपकी वो गूगल डोमेन पे हो, चाहे वो आपका गोडैडी पे हो या Hostgator पे हो, कहीं पर भी आपने डोमेन रखा हो वो सेम वैसा ही होगा। आपको ये नेम सर्वर पर यहाँ पर जो यहाँ पे मेरे पास बाय डिफ़ॉल्ट क्लाउडफ्लेयर का जो मैंने पाथ दिया हुआ है उसको चेंज करके आपको Bluehost का करना है। जैसे आप इसको कर लेते हैं, दोबारा आप फिर से इसी स्टेप को रिपीट करेंगे, excel in Excel dot com sign करेंगे तो ये इसको वेरीफाई कर देगा। ठीक है, तो यहाँ से वो एडिट हो सकता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको कि कैसे करेंगे आप। कॉपी, ओके, तो यहाँ पे मैंने पेस्ट किया दिस वन. मैं इसको चेंज नहीं करूँगा, मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरा मैं किसी और मेथड से इसको वेरीफाई कर लूँगा। ओके, पेस्ट, देन मैं इसको सेव करूँगा यहाँ पे क्लिक, देन इसको मैं फिर से इस स्टेप को रिपीट करूँगा, साइन पे जाके एक्सेल एक्सेल डॉट कॉम लिखूँगा, तो ये कुछ मिनट के बाद ये रिफ्लेक्ट जैसे ही शुरू होना हो जाएगा तो ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। ओके, तो मैं इस स्टेप को नहीं कर रहा हूँ, मैं सेकंड स्टेप पे देखता हूँ आपको। ठीक है, ओके, सेकंड मेरे पास वेरिफिकेशन मेथड क्या है, you may also get a D N S A record. हमें एक डी एन एस में ए रिकॉर्ड बनाना है फॉर द डोमेन, इस डोमेन के लिए जो पॉइंट करेगा दिस वन, ये आई पी एड्रेस। ठीक है, तो ये यहाँ पे देखिए बताया इसने कि डी एन एस रिकॉर्ड चेंज होने में कुछ घंटे लग सकते हैं, तो ये मेथड भी काफ़ी अच्छा है। ठीक है, उसके लिए आपको जैसे कि जो आपका डी एन एस है, ठीक है, अभी यहाँ पर मेरी जो ये है D N S this one, ठीक है, तो इस डी एन एस पर मुझे अपना एक ए रिकॉर्ड बनाना है। ए रिकॉर्ड मीन्स कि यहाँ से मैं A record by default pick किया हुआ है, इस ए रिकॉर्ड पर मुझे क्या करना है, excel in Excel dot com this one, जो यहाँ पे पहले से वैसे होगा ए रिकॉर्ड पर ये एट जो शो कर रहा है ये मेरा Excel in Excel dot com ही है, मीन्स कि जो मेरी वेबसाइट को ही पॉइंट कर रहा है दिस वन। यहाँ पे जो ये I P address दिया हुआ है वन ज़ीरो थ्री, ठीक है, इसको हमें चेंज करके हमें ये देना है दिस वन, ठीक है। जैसे ही आप रिकॉर्ड देंगे इसको सेव कर देंगे, जैसे कि मैं इसको यहाँ पे एडिट कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ से इसको मैं चेंज करके, ठीक है, जो मेरे पास ये आईपी एड्रेस होगा दिस वन, इसको मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट करता हूँ, ठीक है, लाइक पेस्ट, देन मैं सेव करूँगा। तो कुछ टाइम मुझे वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद ये मेरा डीएनएस चेंज हो जाएगा जैसी, तो मैं इसको फिर से वेरीफाई करूँगा, देन ये स्टेप भी मेरा डन हो जाएगा, ठीक है। ये कुछ मिनट लेगा, पाँच मिनट दस मिनट तो आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे वो रिफ्लेक्ट कर देगा तैसे ही आपका डोमेन वेरीफाई हो जाएगा। मैं इसको भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरा जो ये ए रिकॉर्ड रिफ्लेक्ट नहीं होगा, क्योंकि मैंने बताया कि ये मेरा सब कुछ क्लाउड फ्लेयर पर होस्टेड है, तो मुझे इसके इस फाइल को मतलब डीएनएस को चेंज करने के लिए क्लाउड फ्लेयर को ऑन करना पड़ेगा। क्लाउड फ्लेयर पे जाके मैं इसको चेंज करूँगा तो हो जाएगा ये, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट स्टेप पे जा रहा हूँ। You may also verify ownership of the domain this one excel in Excel dot com by creating a page. Means कि आपको सिर्फ एक पेज को क्रिएट करना है, ठीक है, B five three four four C D C dot H T M L, ठीक है, या दिस वन जो भी है जिसके अंदर ये इंफॉर्मेशन होनी चाहिए टेक्स्ट की, ठीक है। मीन्स कि आपने इसको कॉपी करना है, ठीक है, एक फ़ाइल बनानी है आपकी this one dot H T M L file होनी चाहिए। वहाँ पर आप इसको जैसे ही साइन करेंगे देन, अ, ये उसको भी पिक कर लेगा। मीन्स आपको करना क्या है कि सिर्फ एक फ़ाइल क्रिएट करनी है, तो आप उसके लिए आप अपना फाइल मैनेजर में जाकर, अ, देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी बाय डिफ़ॉल्ट जो मेरी Excel in Excel dot com website है वो मेरी होस्ट गेटर पर है, ठीक है। मैं आपको वो दिखा देता हूँ कि इसको कैसे चेंज करेंगे। ओके, ये मेरा फाइल मैनेजर है, ठीक है। यहाँ पे मेरी Excel in Excel dot com website रखी हुई है। तो यहाँ पे मुझे एक फ़ाइल को क्रिएट करना है, दिस वन फाइल मेरी क्रिएट किस नाम से होनी चाहिए उसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। मीन्स कि जो मेरा पाथ होना चाहिए वो ये होना चाहिए डॉट एच टी एम एल में, तो इसको मैंने कॉपी किया B five three four four C D C dot H T M L, ठीक है। तो, अ, इस पर मैंने एक न्यू फाइल क्रिएट करनी है, ठीक है, दिस वन, ठीक है, कोई स्पेस मत दीजिएगा, B five three four four C D C एक फाइल को मैंने क्रिएट किया यहाँ पे, ठीक है। और इसमें ये वाली इसको मैंने एडिट किया, ओके, अब इसके अंदर मेरे पास क्या होना चाहिए, टेक्स्ट। टेक्स्ट उन्होंने मुझे बताया कि आपके पास ये टेक्स्ट होना चाहिए, तो ये कॉपी करके आप इस टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं और सेव करेंगे। दैट्स इट. मीन्स कि ये फाइल अब इस फाइल के अंदर जब हम इसको रीड करेंगे तो ये टेक्स्ट शो करेगा हमें, ठीक है। तो ये हमारी डोमेन वेरीफाई इससे हो जाएगी, ठीक है। मैं इस मेथड को भी नहीं ले रहा हूँ, मैं इस मेथड को यूज़ करके दिखा रहा हूँ। मीन्स बेसिकली इस मेथड से भी वेरीफाई हो जाएगा, मगर मैं फिर भी चाहता हूँ कि एक बार आप सारे मेथड्स को समझ लें, ठीक है। तो द लास्ट वन इज़ कि हमें अपनी जो डोमेन है उसको वेरीफाई करना है by using E P P authorization code, ठीक है। ये हमारा डी एन एस के साथ ही आपको मिल जाता है, जहाँ से आपकी डोमेन बाई की होगी वहाँ पे आपका ये ऑथराइजेशन कोड मिल जाता है। इस कोड को आप यहाँ पे पेस्ट करके भी अपनी डोमेन को वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं फर्स्ट इस फाइल को डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, जो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया था, क्योंकि मैं दूसरा मेथड यूज़ कर रहा हूँ। ओके, इस फाइल को मैंने डिलीट कर दिया। ओके, मैं फाइल मैनेजर पे नहीं यूज़ कर रहा हूँ, उसके लिए मुझे ई पी पी कोड चाहिए। तो मैं फिर से अपने इस पे जाता हूँ, अपने जहाँ से मेरी डोमेन है गूगल डोमेन्स पे, यहाँ पे मैं रजिस्ट्रेशन सेटिंग्स पे जा रहा हूँ। दिस वन जो हमारे पास है, ये transfer out get authorization code, ठीक है। सेम आपको जो भी हमारा ऑथराइजेशन कोड होता है, चाहे आप गोडैडी पे हो, चाहे Hostgator पे हो, चाहे Namecheap, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, वहाँ से आपको ये कोड मिल जाएगा, ठीक है। ऑथराइजेशन कोड या ट्रांसफ़र कोड कुछ भी ऐसा लिखा होगा तो वहाँ पे क्लिक करके आप उस कोड को ले सकते हैं, ठीक है। तो वरी मत कीजिएगा कि भी आपकी डोमेन यहाँ से ट्रांसफ़र हो जाएगी, हमारी डोमेन लॉक्ड है, ठीक है। तो सेकंड, अगर आप इसको अनलॉक करते भी हैं और कोड वहाँ पे देते हैं तो आपके पास एक कंफर्मेशन मैसेज भी आता है कि वो डोमेन वेरीफाई हो रही है। अगर आप उसको ओके करेंगे तभी डोमेन आपकी ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। तो इसलिए ये मत सोचिएगा कि भी आपकी डोमेन ट्रांसफ़र हो रही है, ठीक है। तो मैं इसको ऑथराइजेशन कोड को पिक कर लेता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट ये डोमेन मेरी लॉक्ड है तो उसको अनलॉक कर रहा हूँ सो दैट कि गूगल मुझे ये कोड दे दे, अदरवाइज़ गूगल आपको वही बोलेगा कि आपकी डोमेन लॉक है तो आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये कोड बेसिकली डोमेन ट्रांसफ़र के लिए यूज़ होता है, ओके। तो मैं अपनी फर्स्ट वेरिफिकेशन डन कर देता हूँ कि मैं ही वेरीफाइड यूज़र हूँ, ओके।
ओके this one ये मेरे पास एक कोड आ गया, इसको मैंने कॉपी किया, ठीक है। अगर आपको फिर भी है कि भी आ, मेरी डोमेन मतलब कि लाइक ट्रांसफ़र हो रही है तो आपने जिस कोड को कॉपी करके तो आपकी डोमेन ट्रांसफ़र नहीं होगी। मैंने कोड कॉपी कर लिया है, इसको मैंने लॉक कर दिया है, ठीक है। तो अब मेरी डोमेन ट्रांसफ़र नहीं होगी। अब मुझे सिर्फ उस कोड को यहाँ पर पेस्ट करना है, दिस वन, ओके। जैसे डोमेन यहाँ पे आपका कोड पेस्ट हो जाएगा, देन आप अपने थर्ड स्टेप है हमारे पास कि आपने जो डोमेन आपकी Addon Domain है इसको आप बेसिकली यूज़ कैसे कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मेरी Addon Domain के अंदर ही काउंट होगी। Addon Domain कौन सी डोमेन होगी, जो हमारे पास ये देखिए जो कहीं और से है, ठीक है, जो हम किसी सब डायरेक्टरी में पास देंगे सो that कि हम अपनी वेबसाइट को यहाँ पर होस्ट कर सकें। पार्क डोमेन मीन्स कि जस्ट आप डोमेन को पॉइंट कर रहे हैं, ठीक है, तो जस्ट एक, एक तरह से पार्क डोमेन की तरह से ही होगा कि भी आपने यहाँ पे सिर्फ उसको रखा हुआ है और दैट्स इट, और कुछ नहीं कर रहे आप, ठीक है। अगर आप किसी वेबसाइट को पॉइंट नहीं कर रहे हैं तो आप अनअसाइंड डोमेन यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे Addon Domain ले रहा हूँ सो that कि इस पर मैं वेबसाइट को भी होस्ट कर सकूँ। ये देखिए, this gives you the ability to make it look like an entirely different website. एक नई वेबसाइट आपकी बन जाएगी। अदरवाइज़ आप इसको अनअसाइंड में ले रहे हैं या आपकी पार्क डोमेन में है तो यहाँ पे आप अपनी वेबसाइट को यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दिखा दूँ, this means that the website of the park domain will be the same. ये देखिए पार्क डोमेन अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो मेरे पास जो ये वेबसाइट है excel in excel dot com पे मेरा deals offer dot info website ही ओपन होगी, ठीक है, जो मुझे नहीं चाहिए, ठीक। अनअसाइन में दिस वन, ये भी हमारा देखिए N S is attach to your account but does not point to a website, ठीक है, या डेडिकेटेड फोल्डर नहीं होगा तो हम इसको बाद में चेंज कर सकते हैं, मगर मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट अभी एड ऑन पे ही जा रहा हूँ सो that कि मैं इसको पॉइंट कर सकूँ। ओके, जैसे ही मेरा एड ऑन के ऊपर जाता है तो अब आपके पास एक ऑप्शन आती है कि आप इसको कहाँ पे रखना चाहते हैं। कोई आपके पास डायरेक्टरी पहले से बनी हुई है वो, अदरवाइज़ एक न्यू डायरेक्टरी क्रिएट करनी है। तो मैं एक न्यू डायरेक्टरी क्रिएट कर रहा हूँ, लाइक जो मेरा जहाँ पे मेरी फाइल्स होस्टेड हैं, ठीक है, पब्लिक एच टी एम एल, उसके अंदर एक फोल्डर बन रहा है excel in excel dot com. इसने बाय डिफ़ॉल्ट मेरी डोमेन नेम के अकॉर्डिंग एक फोल्डर बना दिया है। आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट यही पिक कर रहा हूँ क्योंकि ये मेरा एज ए सब डोमेन भी वर्क करेगा, like excel in excel dot com dot deals offers dot info, ठीक है। प्लस मैं एडिशनल है ये, ये मत सोचिए कि आपका इस वे से ही ओपन होगा, आप excel in excel dot com को भी डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं जस्ट यहाँ पे असाइन दिस डोमेन क्लिक कर रहा हूँ। याद रखिएगा मैंने इसको ई पी पी मेथड के थ्रू यूज़ कर रहा हूँ। मैं ये फाइल डिलीट कर चुका हूँ, ठीक है। मेरे पास ये भी मैंने चेंज नहीं किया, ना मैंने यहाँ पे पॉइंट किया हुआ है, क्योंकि ये मेरा पहले से ही क्लाउड फ्लेयर पे है। मैं नहीं चाहता इसको मैं चेंज करूँ, ठीक है, क्योंकि मैं अपनी जो क्लाउड फ्लेयर सर्विसेज में कंटिन्यू रखूँगा। ओके, तो मैं इसको असाइन कर रहा हूँ।
ठीक है, कुछ सेकंड वेट कीजिएगा। तो ये जैसी वेरिफिकेशन डन करता है देन वो फोल्डर क्रिएट करके बैक एंड पे आपको आगे फर्दर इन्फॉर्मेशन दिखा देगा। ओके तो ये मेरी डोमेन असाइन हो चुकी है। ये देखिए, इसने मुझे दिखा दिया कि अब मेरा डोमेन सेक्शन में अगर मैं असाइन पे जा रहा हूँ तो ये मुझे बता रहा है कि मेरे पास ये डोमेन्स हैं, जो मेरी primary domain real software dot info जो मैंने यहीं से बाय की थी। Then next three domains है, वो मेरी सब Addon Domains हैं। ठीक है तो अब ये जो डोमेन है, ये आप इसको Addon Domains को एज ए प्राइमरी डोमेन की तरह ही वर्क करेंगे। मतलब कि यहाँ पे आपके पास वो सभी ऑप्शंस आ जाएंगी जो आपके प्राइमरी डोमेन के साथ आती है। लाइक आप यहाँ पे ईमेल क्रिएट कर सकते हैं, आप यहाँ पे फर्दर इनके लिए सब डोमेन क्रिएट कर सकते हैं। ओके फाइन, मैं सब डोमेन दिखा देता हूँ आपको कैसे बनाना है, क्योंकि मैं Excel in Excel dot com पे एक और सब डोमेन ऑलरेडी रन कर रहा हूँ, like Hindi dot Excel in Excel dot com. ये दोनों की दोनों मेरी जो डोमेन या वेबसाइट्स हैं ये मेरी Hostgator पर ही हैं। ठीक है, जो जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैं इसको ट्रांसफ़र भी करूँगा बाद में। ठीक है, तो मैं सब डोमेन करके बना देता हूँ कि मीन्स कि Addon Domain के बाद अब इसको आप ऐसे प्राइमरी डोमेन की तरह सब कुछ वर्क कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे हिंदी लिया। ठीक है, मैंने हिंदी जो बनाना है सब डोमेन किसका होगा, Excel in Excel dot com का, this one. ठीक है, तो अब यहाँ पर आ गया। अब इसको बोल रहा है कि आप कहाँ पे रखना चाहते हैं। ठीक है, तो ये फोल्डर का नेम लाइक हिंदी, तो उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे वो सेट कर देगा। ठीक है, ये हमारा पाथ क्या होगा, home then public H T M L then Hindi. मगर मेरा जो ये Excel in Excel dot com है वो मेरा Excel in Excel dot oh sorry ये फाइल जो मेरे पास रखी हुई है, ठीक है, ये मेरे पास कहाँ पे है, पब्लिक एच टी एम एल में एक्सेल इन एक्सेल फोल्डर के अंदर है। तो मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरा हिंदी या सब डोमेन है वो इसकी जो फाइल्स हैं उसके अंदर जाए। तो मैं ऐसे कुछ चेंजेस कर रहा हूँ, like Excel in Excel this one. तो मैंने अब जो मेरा सब डोमेन होगा हिंदी, उसको मैं Excel in Excel dot sorry Excel in Excel folder में एक फोल्डर और बनाया हिंदी, वहाँ पर इसको वो रखेगा। तो यहाँ पे मैं क्रिएट पे क्लिक कर रहा हूँ। ओके, तो ये मेरा सब डोमेन क्रिएट हो चुका है। ठीक है, आपको मैं दिखा भी देता हूँ एक बार पाथ यहाँ पे जो मैंने हिंदी लिया था this one. ठीक है, जो मेरा dot Excel in Excel dot com के साथ होगा, इसकी फाइल लोकेशन ये होगी। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे जो भी वर्डप्रेस इंस्टॉल करूँगा सब डोमेन के लिए वो मेरे इस फोल्डर के अंदर होगा। ठीक है, तो मैं वहाँ से मैनेज कर सकता हूँ। और अगर मैं normal Excel in Excel dot com पे वर्डप्रेस इंस्टॉल करूँगा तो मेरा वो यहाँ पर होगा। ठीक है, मैं वेबसाइट को यहाँ पे ट्रांसफ़र करूँगा, बाद में दिखाऊँगा। ठीक है, कि हम अपनी वेबसाइट को कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक जहाँ पे आपकी पहले से वेबसाइट कहीं से है, पूरी की पूरी कंप्लीट वेबसाइट को ट्रांसफ़र करना, ठीक है। और अभी इस वीडियो के लिए यहाँ पे हम इसको रैप अप करते हैं। अगर आपके पास कोई डाउट है या कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझसे आप कमेंट में पूछ सकते हैं या आप मुझे मैसेज कर सकते हैं Telegram या Instagram पर, ठीक है। तो होप सो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। Till then take care and have a nice day.